राज्य शिक्षा केंद्र की वेबसाइट में कक्षा पाँचवीं व आठवीं की परीक्षाओं के लिए हम छात्रों को पंजीकृत कर इन्हें वेरीफाई कर रहे हैं। अब जो हमारी शाला के छात्र हैं, यदि इनकी कोई त्रुटिपूर्ण जानकारी राज्य शिक्षा केंद्र की वेबसाइट में अंकित है, तब इन्हें हम सुधार भी सकते हैं। सुधारने के लिए एक्शन के नीचे जो राइट का आइकॉन है, इस पर हमें क्लिक करना होता है। जैसे हम क्लिक करते हैं तो एक पॉपअप विंडो ओपन होती है, जहां छात्र की समस्त जानकारियाँ आ जाती है, जिनमें हम सुधार कर सकते हैं। जैसे आप देखेंगे कि छात्र का नाम लिखा हुआ है, यदि छात्र के नाम में त्रुटि है तब आप इसे सुधार सकते हैं। सिंपली इसे डिलीट करें और नया जो भी आ, सही नाम है वो लिख दें। तो इस प्रकार से इसमें आप सुधार कर सकते हैं। इसी प्रकार छात्र की जन्मतिथि गलत हो तो सुधार कर पाएंगे। इसके अतिरिक्त जेंडर गलत हो, माता पिता का नाम हो, तो उक्त सभी जानकारियों को हम इसमें सुधार सकते हैं। केवल एक जानकारी ऐसी है, कैटेगरी, जो जाति संवर्ग है, इसे हम इस वेबसाइट में सुधार नहीं सकते क्योंकि जो कैटेगरी का ऑप्शन है वो फ्रीज है। अब प्रश्न आता है कि यदि कैटेगरी गलत शो हो रही है तब इसे हम कैसे सुधारें। तो आज के वीडियो में हम देखेंगे कि राज्य शिक्षा केंद्र की वेबसाइट में यदि छात्र की कैटेगरी गलत आ रही है तब इसे कैसे सुधारना है। जैसे आप देख सकते हैं कि एक छात्र है पल्लवी इनवाती, जिसकी कैटेगरी आप यहाँ पर देख सकते हैं एससी आ रही है, जबकि पल्लवी इनवाती की जो कैटेगरी सही है वो एसटी है। यहाँ एसटी आना चाहिए, लेकिन कैटेगरी गलत होने के कारण उक्त छात्रा को हमने अभी वेरीफाई नहीं किया है। तो इसकी जो कैटेगरी है इसे कैसे सुधारना है, तो इसके लिए जो प्रोसेस है, सबसे पहले आपको अपने पंचायत में संपर्क करना होगा, जहां पंचायत सचिव या फिर जो रोजगार सहायक हैं इनके द्वारा छात्र की जो कैटेगरी है वो समग्र पोर्टल पर सुधारी जाएगी, इसकी रिक्वेस्ट सेंड की जाएगी, जहां जनपद पंचायत के द्वारा जो कैटेगरी है छात्र की या छात्र की, इसे सुधार दिया जाएगा। जब समग्र पोर्टल पर छात्र की जो कैटेगरी है वो सुधार कर दी जाए, इसके उपरांत इसमें एक कार्य और करना है। अब शिक्षक को शिक्षा पोर्टल पर लॉगिन करना है। जो भी संस्था प्रमुख हैं वो शिक्षा पोर्टल पर लॉगिन हो जाए और इसके उपरांत इन्हें वेरीफाई करना है छात्र की जो कैटेगरी है इसे। जैसे हम शिक्षा पोर्टल पर लॉगिन होते हैं, शिक्षा पोर्टल पर लॉगिन करते ही कुछ इस प्रकार का इंटरफेस हमारे सामने आ जाता है। अब छात्र की जो कैटेगरी है इसे वेरीफाई करने के लिए, अपडेट करने के लिए स्टूडेंट प्रोफाइल मैनेजमेंट का जो ऑप्शन है इस पर हम क्लिक करेंगे। जैसे हम इस ऑप्शन पर क्लिक करते हैं एक नया पेज आ जाता है, जहां स्टूडेंट प्रोफाइल का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करने के उपरांत आप देखेंगे कि काफ़ी सारे ऑप्शन आए हुए हैं। अब इसमें जो पांचवा ऑप्शन है get update profile of a student, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो सबसे पहले आपको एकेडमिक ईयर सेलेक्ट करना होगा और इसके उपरांत छात्र की समग्र आईडी आपको इसमें फिल करना है। जैसे हम देखें तो यहाँ पर छात्र की समग्र आईडी लिखी हुई है, इसे हम कॉपी करते हैं। पल्लवी इनवाती जो छात्रा है इसकी कैटेगरी राज्य शिक्षा केंद्र की जो पोर्टल है इसमें एससी आ रही है और समग्र पोर्टल पर हमने सुधार करवा दिया है। अब शिक्षा पोर्टल पर इसे हम वेरीफाई करते हैं, अपडेट करते हैं। तो इसके लिए हमने एकेडमिक ईयर सेलेक्ट किया है, छात्र की जो समग्र आईडी है इसे फिल कर दिया।
अब get student detail from Samagra इस ऑप्शन पर हम क्लिक करते हैं। जैसे हम क्लिक करेंगे तो छात्रा की जो जानकारी है वो ओपन हो जाएगी दो बॉक्स में, जिसमें पहले बॉक्स में जो जानकारी रहेगी वो शिक्षा पोर्टल पर छात्र की जो जानकारी प्रदर्शित हो रही है वो जानकारी रहेगी। वहीं सेकंड बॉक्स में आप देखेंगे कि समग्र पोर्टल पर छात्र की जो जानकारी आ रही है वो सारी जानकारी इसमें दिखाई देगी। अब इसमें आप देख सकते हैं कि समग्र पोर्टल पर छात्र की जो कैटेगरी है वो एसटी आ चुकी है, मतलब सुधार हो चुका है, लेकिन शिक्षा पोर्टल पर छात्र की जो कैटेगरी है वो एससी है। हमें इसमें सुधार करना है। इसके लिए अब हमें अपडेट स्टूडेंट डिटेल्स इस ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। जैसे ही हम इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर समग्र पोर्टल पर छात्र की जो जानकारी है वो सारी जानकारी अब शिक्षा पोर्टल पर प्रदर्शित होने लगेगी। तो हम अपडेट स्टूडेंट डिटेल्स इस ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। जैसे ही हमने क्लिक किया तो यहाँ पर एक सक्सेस का मैसेज आएगा, स्टूडेंट प्रोफाइल अपडेटेड सक्सेसफुली। तो हमें क्लोज कर देना है, अर्थात छात्र की जो डिटेल है, जो समग्र पोर्टल पर डिटेल है, अब वो शिक्षा पोर्टल पर आने लगी है। अब इसके लिए फिर से हम get student details from Samagra इस ऑप्शन पर क्लिक करते हैं और देखते हैं कि कौन सी डिटेल आ रही है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पहले एससी आ रहा था, अब एसटी आने लगा है, अर्थात समग्र की जो जानकारी है वो पूरी की पूरी जानकारी अब शिक्षा पोर्टल पर प्रदर्शित होने लगी है। अब इसके उपरांत फिर से हमें राज्य शिक्षा केंद्र की जो वेबसाइट है RSkmp का पोर्टल, इसे ओपन करना है और इसमें इसकी जो कैटेगरी है इसे देख लेना है। इसके लिए हम पेज को रिफ्रेश करेंगे। जैसे ही हमने पेज को रिफ्रेश किया, इसके उपरांत अब यहाँ से क्लास हमें सिलेक्ट कर लेना है और सो इस ऑप्शन पर क्लिक कर दें। जैसे हम क्लिक करेंगे तो समस्त छात्रों के नाम आ जाएंगे। अब अभी भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो पल्लवी इनवाती है इसकी कैटेगरी एससी ही आ रही है, तो हमें थोड़ा सा वेट कर लेना है एक से दो घंटे और इसके उपरांत फिर से RSKMP portal पर लॉगिन करना है और इसके उपरांत छात्र की जो कैटेगरी है इसे चेक कर लेना है कि अब सही कैटेगरी आ रही है या नहीं। साथ ही इसकी जानकारी हमने जन शिक्षा केंद्र के माध्यम से विकासखंड में प्रेषित की है, जहां विकासखंड में बीआरसी महोदय के लॉगिन आईडी से हमारी शाला की जो जानकारी है इसे राज्य शिक्षा केंद्र की वेबसाइट में अपडेट किया गया है। अपडेट करने के लिए विकासखंड के लॉगिन आईडी पर जो एडमिन का ऑप्शन आता है, इसका सेकंड ऑप्शन है स्टूडेंट डाटा का, इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के उपरांत आपको संबंधित क्लस्टर सेलेक्ट करना होगा। जो भी जन शिक्षा केंद्र है वो जन शिक्षा केंद्र सेलेक्ट करें और इसके उपरांत जो शाला है, जिस शाला की जानकारी आपको अपडेट करना है वो शाला आपको सेलेक्ट करना है और इसके उपरांत श्रिंक डाटा विथ समग्र पोर्टल इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक अपडेटेड का सक्सेसफुल का मैसेज आएगा जिसे आपको ओके करना है। इसका अर्थ है कि आपकी जो जानकारी है जो समग्र पोर्टल पर है छात्रों की, वो सभी जानकारी राज्य शिक्षा केंद्र की जो वेबसाइट है इसमें आ चुकी है। अब हम ओके कर देते हैं और इसके उपरांत अब हम छात्र की जानकारी देखते हैं आरएसके पोर्टल पर शिक्षक के लॉगिन आईडी से। तो इसके लिए हम लॉगिन करते हैं। लॉगिन करने के पश्चात जो फिफ्थ एंड एट्थ एग्जाम का ऑप्शन है इस पर हम क्लिक करेंगे और स्टूडेंट वेरिफिकेशन इस ऑप्शन पर हम क्लिक कर देते हैं। जैसे हम क्लिक करेंगे तो अब क्लास सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा, तो हम कक्षा पाँच यहाँ से सेलेक्ट करते हैं और सो इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे।
जैसे हमने शो पर क्लिक किया तो आप देख सकते हैं कि समस्त छात्रों के नाम आ चुके हैं। साथ ही जिस पल्लवी इनवाती का हमने अभी कैटेगरी अपडेट किया है उसका नाम भी यहाँ पर प्रदर्शित हो रहा है। इसके अतिरिक्त आप देख सकते हैं कि पहले यहाँ पर एससी प्रदर्शित हो रहा था, लेकिन हमने सबसे पहले तो समग्र पोर्टल पर पंचायत के माध्यम से अपडेट कराया और पंचायत के द्वारा अपडेट कर देने के उपरांत फिर से हमने शिक्षा पोर्टल पर इसे वेरीफाई किया और शिक्षा पोर्टल पर वेरीफाई कर लेने के उपरांत अब आप देखेंगे कि यहाँ पर कैटेगरी जो है वो एसटी प्रदर्शित होने लगी है, जो कि सही कैटेगरी है। अब उक्त जो छात्रा है इसे हम वेरीफाई कर सकते हैं RSkmp की वेबसाइट में। वेरीफाई करने के लिए जो राइट का आइकॉन है इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे हम क्लिक करेंगे तो एक पॉपअप विंडो ओपन होगी जहाँ छात्र की समस्त जानकारी आ जाएगी। अब यहाँ पर आप कैटेगरी देख सकते हैं, चूंकि फ्रीज है ऑप्शन, लेकिन यहाँ पर जो कैटेगरी है वो सही प्रदर्शित होने लगी है। ये थी RSkmp की वेबसाइट में कैटेगरी सुधार हेतु एक महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है जानकारी आप समझ पाए होंगे। मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की जानकारी के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।